हेलो फ्रेंड्स, जो रेसिपी आज मैं आपसे शेयर करूँगी वो बनाने में जितनी इजी है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। और खाना जो बनाने में इजी हो और खाने में टेस्टी हो, इससे अच्छा क्या हो सकता है। फिर तो इस रेसिपी को बनाना तो बनता ही है। तो चलिए आज शुरू करते हैं सोया पनीर बनाना। इसके लिए मैंने पौन कटोरी सोया ग्रेन्यूल्स गर्म पानी में सोख होने के लिए रख दिए थे। ये देखिए, ये अच्छे से अब सोख हो गए हैं और इनकी क्वांटिटी कितनी बढ़ गई है। अब एक पैन में two and half tablespoon mustard oil लेकर गरम किया और उसमें हाफ मीडियम साइज्ड अनियन जो है काट के हमने फ्राई होने के लिए डाल दिया है। अगर आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लेस ऑयल खाना चाहते हैं या अच्छे से ऑयल आप यूज़ करना चाहते हैं। अब ये जो अनियन है इसको हम ज़्यादा ब्राउन ना करके हल्का ब्राउन करेंगे और इसी में हम थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। बस दो लौंग, एक बड़ी इलायची डालेंगे। ये हम पहले नहीं भूनेंगे क्योंकि हमें इनका फ्लेवर जो है इतना चाहिए कि वो डोमिनेट ना करे, इसलिए जब थोड़ा अनियन भुन जाएगा उसके बाद ही हम इसको डालेंगे। इसी में अब हम क्रश किया हुआ अदरक डालेंगे। अब इसको हम लो फ्लेम पे भूनेंगे और कुछ पिसे हुए मसाले जो है हमने एक साथ मिला के रख लिए हैं। एक साथ डालने से क्या होता है, मसालों का कलर जो होता है बहुत अच्छा आता है। अब इसमें देखिए मैंने चिली पाउडर डाला है, हल्दी पाउडर डाला, जीरा पाउडर डाला एंड इसमें गरम मसाला, चारों चीज़ों को मिक्स करके एक साथ डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको भून लेंगे। क्योंकि अब इसमें पानी डाल दिया है इसलिए फ्लेम को मैं थोड़ा हाई कर दूंगी। ये देखिए मसाला हमारा भुन के बिल्कुल तैयार हो गया है और इसके ने ऑयल भी छोड़ दिया है। अब जो ग्रेन्यूल्स हमने सोक करके रखे थे उसमें से पानी निकाल कर निचोड़ कर हम उसको इस मसाले में मिला देंगे। ये देखिए मैंने मिला दिए हैं और इनको मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अब हम थोड़ी देर पकने देंगे, जिससे इसमें थोड़ा जो मॉइस्चर रह गया है सोया ग्रेन्यूल्स में वो मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाए। अब हम इसको कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर धीरे-धीरे पकने देंगे। आइए अब जब तक ये पक रहा है तब तक हम एक कटोरी में करीब एक कटोरी पनीर ले लेंगे ग्रेट किया हुआ, और उसमें हम क्रश करी हुई ब्लैक पेपर मिलाएंगे, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट मिलाएंगे और करीब सिक्स ग्राम मेल्टेड बटर उसमें हम मिक्स करेंगे। अब इन तीनों चीज़ों को डाल दिया है, अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और रख देंगे।
अब देखिए, जब तक हमने ये मिक्स करा तब तक हमारा जो ग्रेन्यूल्स हमने डाले थे वो भी अब ड्राई हो गए हैं। सारा पानी देखिए आप इसमें करीब करीब सूख चुका है। अब हम इसमें सॉल्ट डाल देंगे। सॉल्ट हम पनीर के साथ नहीं डालेंगे क्योंकि पनीर के साथ वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है, इसलिए हम सॉल्ट को पहले ही डाल देंगे। अब जो हमने ग्रेट किया हुआ पनीर का मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसको हम फैला के पूरे में नहीं डालेंगे, हम इसको एक साथ डालेंगे और जब ये हम मिक्स करेंगे तो ये कहीं कहीं पर ज़्यादा और कहीं पर थोड़ा कम अनइवन सा ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, जो खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। कहीं पर ज़्यादा आता है खाते समय, कहीं पर कम आता है, तो ये खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। क्योंकि हमने इसमें बटर डाला हुआ है तो इसमें बटर का फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम इसको फिर लो फ्लेम पर कवर करके थोड़ी देर के लिए कुक होने के लिए छोड़ देंगे। अब इसको मैंने ओपन करा है, ये देखिए इसने सब्जी ने हमारे तेल छोड़ दिया है और ये करीब करीब बनके तैयार हो गई है। अब फ्लेम को ऑफ करके इसको कवर करके थोड़ी देर के लिए हम यूं ही रख देंगे। अब ये बनके तैयार हो गई है, इसको हम डिश आउट करते हैं। अब ये देखिए हमारी रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। ये देखने में जितनी अच्छी है, खाने में भी उतनी टेस्टी है। इसको आप नान के साथ सर्व करें या पराठे के साथ सर्व करें और इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। और हमारी रेसिपी अगर पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you for watching.